तो आजकल के इस दुनिया में जहां पर लोग एक दूसरे घर में आग लगा रहे हैं, मैं आपको आग बुझाना सिखाऊंगा।
बात तो सही है।
यानी एसिड और बेस को मिला करके Carbon di oxide निकालना सिखाएंगे। लेकिन चिंता वाली बात यह है ना कि हम लोग ये एसिड और बेस पाएंगे कहां से? तो देखो भाई साहब, दोनों को आसानी से हम पा सकते हैं। अगर पहले की बात की जाए तो पहला जो है acetic acid, ये आपको बाजार में मिल जाएगा किराने की दुकान पे यार।
क्या? क्या बात कर रहे हैं?
अब सोचो कि एसिड किराने की दुकान पर, अरे भैया बाजार में बॉटल में तुम्हें विनेगर मिलेगा, जिसे शायद चाउमीन वाउमीन में डाल करके बनाया, मतलब डाल करके यूज किया जाता है। तो ये इसके अंदर acetic acid की मात्रा होती है, किसके अंदर? विनेगर के अंदर। अब चलो acetic acid का काम तो हो गया, उसे हम किराने की दुकान से विनेगर ला करके विनेगर से पा सकते हैं, ठीक है। अब बात कीजिए Sodium bicarbonate की या फिर Sodium हाइड्रोजन carbonate की, तो भैया ये भी तुम्हें किराने के दुकान से ही मिल जाएगा। अब बात कर तो क्या, अरे भैया आप किराने की दुकान पे जाना और बोलना कि भैया बेकिंग सोडा या फिर मीठा सोडा दो, तो वो आपको जो देगा वही आपका Sodium bicarbonate की तरह काम कर देगा। ये देखो बेसिक नेचर का होता है तो उतना ज्यादा स्ट्रांग तो नहीं होगा, लेकिन मतलब काम चल सकता है, हम लोग का रिएक्शन हो सकता है और हम लोग Carbon dioxide इससे निकाल सकते हैं। किससे? तो दोनों का रिएक्शन करा करेंगे। अब देखो अगर दोनों का रिएक्शन करा दे तो हमें कैसे पता चलेगा कि वहां पर Carbon dioxide भी क्या होता है, रिलीज होता है यानी निकलता है। तो देखो बात साफ है, Carbon dioxide क्या होता है कि वो आग को बुझाने के लिए काम में आता है। तो अगर वहां पर Carbon dioxide निकल रही होगी तो ये हमारा जो मोमबत्ती है वो आसानी से क्या हो जाएगा, बुझ जाएगा, यानी कोई भी आग होगा तो आसानी से बुझ जाएगा। अब हमारे पास वीक एसिड भी है, वीक बेस भी है, तो उतना ज्यादा तो हमारा Carbon dioxide नहीं बनेगा, लेकिन तब पर भी बनेगा जरूर। बात समझ में आ रहा है कि नहीं? अब चल बबुआ, उसने बेकिंग सोडा यानी बेकिंग पाउडर डाल दिया, अब तो एसिड डाल यानी acetic acid डाल। हाँ लीजिए भैया, डाल दिए। अब चलो देखते हैं कि ये मोमबत्ती बुझ रहा है कि नहीं, या फिर माचिस की तीली बुझ रही है कि नहीं। अगर ये बुझ जाता है तो वहां पर Carbon dioxide है मित्रों। तो देखो यहां पर कितना इतना आसानी से ये मोमबत्ती या फिर माचिस की तीली बुझ जा रही है। तो कहने का मतलब है भाई साहब यहां पर Carbon dioxide रिलीज हो रहा है, क्योंकि यहां पर Sodium bicarbonate और acetic acid आपस में रिएक्ट कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है वहां पर Carbon dioxide भी बनेगा, सॉल्ट भी बनेगा, वाटर बन रहा है, और इस Carbon dioxide गैस है तो ऊपर आ रहा है, तो जाहिर सी बात है वहां पर मोमबत्ती या फिर माचिस की तीलों को बुझा ही देगा। तो बस इतना ही कॉन्सेप्ट था, था। तो मजा आया तो ऐसे ही प्रैक्टिकली सीखने के लिए हमें सब्सक्राइब कर लो। And thank you so much so much so much बच्चा पार्टी 15 के सब्सक्राइबर्स के लिए। ऐसे ही सपोर्ट बनाए रखो, बस आपके सपोर्ट की जरूरत है। बाय बाय टाटा, मिलते हैं एक नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।